Capital smart city overseas east sector A में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as the last week of January 2024। इस सीरीज़ में मैं ट्राई करूँगा कि एक वीडियो ओवरसीज़ ईस्ट की A B C D E F G जिस तरह सेक्टर्स हैं sector wise plus alternative days पे एक वीडियो ओवरसीज़ प्राइम की। इस सीरीज़ को ख़त्म करने के बाद फिर हम ओवरसीज़ सेंट्रल और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक किस तरह सीरीज़ बना लेंगे कि एक वीडियो सेंट्रल की, एक वीडियो एग्जीक्यूटिव की। तो इस सीरीज़ में जो एग्जीक्यूटिव ओवरसीज़ ईस्ट के मेंबर्स हैं प्लस ओवरसीज़ प्राइम वन के मेंबर्स हैं, मैं नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में स्केड्यूल दे दूंगा कि किस डे पे किस डेट पे कौन सी वीडियो पोस्ट होगी किस टाइम पे। तो जिन मेंबर्स की ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट है capital smart city में, ओवरसीज़ ईस्ट में, ओवरसीज़ प्राइम वन में, वो अपनी इन्वेस्टमेंट पे और अपनी ब्लॉक का फॉलोअप ले सकते हैं कि इस वक्त वहाँ पे डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे Sector A में बनने वाले स्ट्रीट फोर पे जो दो कनाल के विलाज हैं जिनको कंपनी की तरफ से ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉन्च किया गया था उसकी फुटेज देख रहे हैं। और ये बिल्कुल एडजस्टेंट स्ट्रीट बनती है जिसका नाम है पार्क पार्क रोड, और लेफ्ट साइड पे पार्क रोड ईस्ट और पार्क रोड वेस्ट बनते हैं जिसमें Sector A और Sector K को डिवाइड करते हैं। अच्छी बात इस लीनियर पार्क रोड की ये है कि इन दोनों रोड्स के दरमियान में सेंटर में जो एरिया था जिसको लीनियर पार्क के लिए डेडिकेट किया गया था, ये स्कूल से बिल्कुल एडजस्टेंट था, यानी स्कूल के प्रीमिसेस के बिल्कुल सामने था। तो इसलिए सोसाइटी ने वहाँ पे तीन ग्राउंड्स बना दिए हैं। एक बच्चों के खेलने के लिए क्रिकेट ग्राउंड है, एक बास्केटबॉल कोर्ट है और तीसरा स्केटिंग रिंक है जिसको सोसाइटी की तरफ से अभी जो है फिनिशिंग के काम का आगाज़ किया जा रहा है। लेफ्ट साइड में जो के ब्लॉक की मेन रोड है, जो पार्क रोड है के ब्लॉक की, उस पर एक घर में फैमिली शिफ्ट भी हो गई और वहाँ पे वो रेजिडेंट हैं। ये मेंबर ने खुद अपनी चॉइस से कंस्ट्रक्ट किया घर, अपनी मर्ज़ी से बनाया है और ख़ुद वो यहाँ पर मूव कर गए हैं और सोसाइटी की तरफ से उन्हें ट्वेंटी फोर आवर सिक्योरिटी भी प्रोवाइड की जा रही है। दूसरी बात ओवरसीज़ ईस्ट की अच्छी है जो अभी रिसेंट डेज़ में तकरीबन लास्ट वन मंथ मंथ के दौरान एक इवेंट हुआ है, वो ये है कि ओवरसीज़ ईस्ट को चारों तरफ से कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है, यानी पूरे ब्लॉक को फेंसिंग कर दी गई है। ब्लॉक के अंदर जाने और आने के हार्डली दो या तीन रास्ते हैं, इनके अलावा ब्लॉक में एंट्रेंस नहीं ले सकते और उन रस्तों पे भी डेफिनेटली सोसाइटी की तरफ से ट्वेंटी फोर आवर गार्ड जो है अवेलेबल होते हैं और पेट्रोलिंग के लिए साइट में रूटीन में जो गार्ड्स हैं वो वहाँ पर घूमते रहते हैं। तो ये सिक्योरिटी का सिस्टम है ओवरसीज़ ईस्ट में, क्योंकि यहाँ पर तकरीबन नाइन्टी परसेंट एरिया डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है और यहाँ पे बहुत सारे विलाज हैं जो मुकम्मल हो चुके हैं और बहुत सारे विलाज ग्रे स्ट्रक्चर में हैं। तो अभी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में सोसाइटी की तरफ से ये कोशिश होगी कि यहाँ पे मैक्सिमम रेजिडेंट्स को जो है आबाद किया जाए। अगर हम Overseas East Sector A से एडजस्टेंट बिल्कुल देखें तो आपको जामिया मॉस्क नज़र आती है, इसके अलावा सेल्स गैलरी और बैक साइड पे आपको हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक भी नज़र आता है। Overseas East Sector A की अच्छी बात यह है कि ये एडजस्टेंट टू गोल्फ कोर्स है और गोल्फ कोर्स और Sector A के दरमियान सिर्फ एक रोड है जिसे एक्सेस वन रोड कहते हैं, जिसकी विड्थ वन एटी फीट है। उसके बिल्कुल साथ गोल्फ कोर्स ही एंट्रेंस पॉइंट बनता है। गोल्फ कोर्स के दो एंट्रेंस पॉइंट हैं, एक है आपका चार सौ फुट रोड से और एक इस रोड से एंट्रेंस पॉइंट है। तो यहाँ पे गोल्फ कोर्स से एडजस्टेंट जो हैमिल्टन हिल्स विला बनाए जाएंगे वो भी एक रोड के फासले पे हैं। तो टेक्निकली ये एरिया काफ़ी ज़्यादा पॉश एरिया बनता है क्योंकि इसकी सराउंडिंग में थ्री सिक्सटी डिग्री में जो भी प्रॉपर्टीज़ बनाई जा रही हैं capital smart city की तरफ से, वो प्रॉपर्टीज़ काफ़ी ज़्यादा हाई एंड और काफ़ी ज़्यादा पॉश प्रॉपर्टीज़ होंगी। एग्जाम्पल के तौर पर हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक में सोसाइटी ने दस करोड़ रुपये का कनाल का विला लॉन्च किया। तो अभी यहाँ पर अगर किसी के पास Sector A में दस दस मरला के दो प्लॉट हैं, कनाल का प्लॉट बनता है, हार्डली वो इस टाइम मार्केट वैल्यू रखता है एक करोड़ के आसपास, एक करोड़ पाँच, एक करोड़ सात लाख के आसपास। उस वैल्यू के मुताबिक अगर आप कंस्ट्रक्शन करते हैं, कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट मिला के आज की डेट में जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बनती है, सब कुछ मिला के आपको तकरीबन साढ़े पाँच करोड़ का घर पड़ता है कनाल का। तो आपका रोड के दूसरी तरफ दस करोड़ घर है और आपका पाँच साढ़े पाँच करोड़ घर है, तो उस लिहाज से फिजिबिलिटी बहुत अच्छी बनती है Sector A में प्लॉट्स की। इसके साथ अगर हम देखें अल्टरनेटिव साइड पे गोल्फ कोर्स के अंदर जो दो दो कनाल और चार चार कनाल के विलाज ऑफर किए जाएंगे आगे, जिनमें पच्चीस करोड़ रुपए का तो जो eight thousand four hundred square feet के साथ चार कनाल का विला होगा वो भी अवेलेबल होगा। तो उस लिहाज से उसकी काफ़ी अच्छी लोकेशन बनती है। अभी जो आप एरिया देख रहे हैं ये बेसिकली कमर्शियल रोड है और ये लीनियर पार्क के सामने है और स्कूल के बिल्कुल सामने है और यहाँ पे कमर्शियल प्लॉट्स पे भी डिगिंग स्टार्ट हो गई है। सोसाइटी की तरफ से यहाँ पे जो मेंबर्स ने पोजेशन अप्लाई किया है, मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कमर्शियल की कंस्ट्रक्शन भी काफ़ी तेज़ी से आपको नज़र आएगी। Sector A में जिन कमर्शियल प्लॉट्स पे भी डिगिंग हो रही है, ये commercial plot basically sector A के अंदर जो क्लास थ्री मार्केट है या सी मार्केट जिसे कहते हैं आमतौर पे, जो सेक्टर के अंदर की मार्केट होती है जहाँ पे आपको डेली अम्यूनिटीज़ के लिए जैसे तंदूर हो गया, जैसे सब्ज़ी की शॉप हो गई, जैसे कैश एंड कैरी हो गई या बेसिक ग्रॉसरी स्टोर हो गया, वो शॉप्स आपको इन कमर्शियल प्रोजेक्ट्स में मिल जाएंगी। Most probably in commercial area जो ये वाला बनेगा, ये स्कूल की जो नीड्स हैं उसको ज़्यादा फुलफिल करने के लिए बनेगा, क्योंकि यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है बिल्कुल सामने स्कूल है। तो आने वाले दिनों में जब स्कूल के लिए जो आमतौर पे शॉप्स होंगी, स्टेशनरी शॉप्स होगी या डिफरेंट जो अकेडमीज़ टाइप होगी, मेरे ख्याल में वो पे ज़्यादा भी यहाँ पे फेवरेट होंगी। अगर हम बात करें इन जनरल Sector A की, तो Sector A जो है मेरा ख्याल है कि सबसे शानदार ब्लॉक बनता है इन टर्म्स ऑफ लोकेशन। एक तो आप जो इंटरचेंज है, मैं अभी आगे गूगल अर्थ पर जब मेजर करूँगा उसमें आपको दिखा दूंगा कि इंटरचेंज से Sector A का डिस्टेंस कितना बनता है। एक तो डिस्टेंस बहुत कम है नंबर वन, नंबर टू इस ब्लॉक के तीन साइड में पार्क है। एक लीनियर पार्क आपका Sector A और बी को डिवाइड करता है, दूसरा लीनियर पार्क आपका Sector A और के को डिवाइड करता है, और तीसरा जो ओवरसीज़ इसका सेंट्रल पार्क है वो बिल्कुल इस लीनियर पार्क के ऑपोजिट साइड पे जहाँ पे आपको डूम नजर आ रहा है वो एक सेंट्रल पार्क है टू एटी कनाल का। तो तीन साइड पे पार्क बनता है। अगर हम बात करें दो साइड पे तो मेन रोड जाते हैं, बैक साइड पे जहाँ पे एक दो दो कनाल के विलाज हैं स्ट्रीट वन पे, उस बैक साइड पे जो है गोल्फ कोर्स और Sector A को डिवाइड करने वाला जो रोड है वो 180 फीट वाइड एक्सेस वन रोड है जो जाके इंटरचेंज से कनेक्ट करता है, number one. Number two, right side पे जो आर वन रोड है वो भी मेन डबल रोड है, तो वहाँ से भी आपको एक्सेस मिल सकती है। तीसरी साइड पर लीनियर पार्क के सराउंडिंग में देखें तो 50 फीट का रोड है और सेंटर में 220 फुट का लीनियर पार्क है। अब जो मेंबर्स यहाँ पे रहते होंगे, अगर आप शाम को डेफिनेटली यहाँ पे स्पोर्ट्स के लिए आना चाहते हैं तो आपके पास राइट now अभी ऑन ग्राउंड एक क्रिकेट ग्राउंड मौजूद है, एक बास्केटबॉल कोर्ट मौजूद है, उसके साथ बैडमिंटन कोर्ट मौजूद है, उसके पीछे स्केटिंग रिंग मौजूद है। तो ओवरऑल जो सोसाइटी के लिए रेजिडेंट्स होंगे स्पेसिफिकली Sector A और के के, उनके बेनिफिट्स यहाँ पे तमाम के तमाम बेनिफिट्स सेम होंगे। इंटरचेंज से डिस्टेंस भी कम होगा, उसके साथ साथ गोल्फ कोर्स भी पास होगा, स्कूल भी पास होगा, और सबसे बेसिक जो किसी भी इंडिविजुअल की प्रायोरिटी होनी चाहिए कंस्ट्रक्शन के वक्त वो ये होनी चाहिए कि अगर आपको हेल्थ केयर की ज़रूरत पड़े तो आपके पास हेल्थ केयर जो कितने डिस्टेंस पे वाक़ है। तो मेरा ख्याल है कि Sector A है और सेक्टर के ये फेवरेट बनते हैं उस लिहाज से, क्योंकि आर वन रोड के अपोजिट मस्जिद के साथ बिल्कुल एडजस्टेंट जामिया मस्जिद के साथ आपको हेल्थ केयर के लिए फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल मिल जाता है। अब मैंने जामिया मस्जिद की बात की है तो ओवरसीज़ ईस्ट की एक ही जामिया मस्जिद है जो कि Sector A से एडजस्टेंट वाक़ है। तो आपको मजहबी फरीज़े भी सर अंजाम देने के लिए आपके लिए जो लोकेशन है वो बहुत नियर बाय बनती है, तो उसका बेनिफिट भी आपको डेफिनेटली उसी तरह से पास होगा जिस तरह कोई भी इंडिविजुअल एक्सपेक्ट कर सकता है। ये मैं जो डिवाइडर रोड की बात कर रहा हूँ, जो एक्सेस वन रोड है उसके फुटेज देख रहे हैं लेफ्ट साइड पे, और उसके साथ आपको ये पूरा लीनियर पार्क का नज़र आ रहा होगा। सामने के ब्लॉक पे मेन रोड पर तीन घर बन गए हैं, लेकिन प्रॉपरली जहाँ पे लोग मूव हुए हैं वो एक घर है जहाँ पे मूव हुए हैं। अभी रिसेंटली हमारे एक आ, हमारी कंपनी के एक क्लाइंट थे, यानी कि हमने उनकी बुकिंग की थी, तो उन्होंने मूव करना था अपना Sector C में, उनका विला बना था उस घर में, तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मैं मूव करना चाहता हूँ साइट पे, मैं बाहर से मूव किया मैंने, तो सोसाइटी की तरफ से उन्हें ये जो आपको मॉडल विलास नज़र आ रहे हैं दस दस मरला का जो पेयर बना हुआ है यहाँ पे, उन्हें टेम्प्रेरी तौर पर यहाँ शिफ्ट कर दिया गया था और तीन हफ्ते के अंदर अंदर उनका विला रेडी करके उनको हैंड ओवर कर दिया गया था। आज वो अपने विला में रिहाइश पजीर हैं। कल मैं किसी मेंबर का कमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने कहा था कि साइट पे कोई एक इंडिविजुअल नहीं रहता। राइट now site पे तकरीबन थर्टीन फैमिलीज़ हैं जो मूव कर चुकी हैं। उन फैमिलीज़ के अलावा यहाँ पे आपको तकरीबन तीन विलास जोड़ के जो स्कूल की टीचर्स हैं, फीमेल टीचर्स हैं, उनके लिए जो हॉस्टल बनाया गया है वो भी यहाँ पे रिहाइश पजीर हैं Sector C में, वो भी आपको मिलते हैं। उसके साथ साथ अगर Sector B overseas executive block में जाते हैं तो वहाँ पे सिलिकॉन विलेज के जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो सिलिकॉन विलेज में स्टार्टअप हेडक्वार्टर है उसमें जो एम्प्लॉयज़ आप काम कर रहे हैं उनके लिए भी कंपनी ने वहाँ पे प्रॉपर रिहाइश का बंदोबस्त कर दिया। अगेन वही स्ट्रीट वन की फुटेज आ गई जहाँ पे दो कनाल के विलास हो गए, राइट साइड पे access one road one eighty feet wide, उसकी बैक साइड पे गोल्फ कोर्स, सामने आपको नजर आ रहा है ये फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल, उसकी बैक साइड पे जामिया मस्जिद, उसकी बैक साइड पे आपका आ जाता है हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक। तो मेरा ख्याल है कि लोकेशन के एतबार से जिन भी मेंबर्स की Sector A Overseas East में इन्वेस्टमेंट है उनकी इन्वेस्टमेंट अपनी जगह पे बहुत अच्छी स्टैंड करती है, क्योंकि आज की डेट में keeping in mind the current scenario of Pakistan, आपको इस्लामाबाद प्रीमिसेस में या मोटरवे के ऊपर पाकिस्तान की पहली सोसाइटी जिसका ज़ाती इंटरचेंज हो मोटरवे के ऊपर, उस सोसाइटी में अगर प्रॉपर्टी आपको मिले, वो भी आपको आजकल जो प्रॉपर्टी यहाँ पे इंस्टॉलमेंट मिलती है सेवन पॉइंट फाइव मिलियन का दस मरला का प्लॉट है, रीसेल में शायद इससे भी सस्ता मिल जाए, लेकिन इन एनी केस यहाँ पे भी आपको जो प्रॉपर्टी मिलेगी आज नहीं लेकिन आने वाले दो तीन चार साल बाद आपको यहाँ पे बहुत अच्छा R O I return on investment pass होगा, क्योंकि इससे पहले स्मार्ट सिटी की तरह का इनिशिएटिव इतने बड़े स्केल पे किसी भी प्राइवेट डेवलपर ने नहीं लिया। मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी ऑलमोस्ट फिफ्थ पाँच छः महीने हो गए हैं कि पचास हज़ार कनाल आपका गूगल अर्थ पर रकबा है जो डेवलप है। इमेजिन करेंगे गूगल अर्थ की इमेजेस पाकिस्तान में अपडेट होने में तकरीबन छः छः सात सात माह का टाइम लगाती हैं। तो अभी अगर आज की डेट में रकबा मेजर करें, जब अपडेट होगा गूगल अर्थ पे मैं दोबारा मेजर कर दूंगा, लेकिन अप्रॉक्सीमेट रकबा जो बनता होगा अस्सी से नब्बे हज़ार कनाल बनता होगा, जो इस वक्त सोसाइटी मिनिमम जो है ब्राउन तो कर चुकी है, डेवलप ना लेकिन ब्राउन तो हो चुका है। पचास हज़ार कनाल अगर ब्राउन भी डेवलप भी हो, चालीस हज़ार ब्राउन भी हो, तो एक बहुत बड़ा रकबा बनता है, एक नए शहर के बराबर बनता है। आमतौर पे सोसाइटीज़ लॉन्च होती है, लोग दावा करते हैं कि हमारा इतने हज़ार कनाल पे प्रोजेक्ट होगा, ये इस वक्त फिजिकली नब्बे हज़ार कनाल पे डिलीवर्ड प्रोजेक्ट है। अब मैं ऐसे आपको गूगल अर्थ पे थोड़ा समराइज़ करता हूँ कि ये वाला एरिया जो बनता है Sector A का कौन सा बनता है, और बाकी बातें मैं बाद में कर दूंगा। कैपिटल स्मार्ट का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो थी स्पेसिफिकली वो इस पॉइंट से रिलेटेड थी।
ये Sector A पे जो आपको ये ब्राउन बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं बेसिकली विलास हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन हो चुकी है। अब मैं आपको Sector A की लोकेशन से पहले इंटरचेंज की लोकेशन मेजर करके दिखाता हूँ ताकि आपको इन जनरल आइडिया मिल सके कि Sector A इंटरचेंज से कितने फासले पे है। इनफैक्ट अगर ओवरसीज़ ईस्ट में देखा जाए जो प्रेजेंट सेक्टर्स हैं उनमें सबसे नज़दीक आता है Sector K, जिसका डिस्टेंस बनता है इंटरचेंज से अप्रॉक्सीमेट आपका 2.4 किलोमीटर्स का, और अगर हम देखें Sector A का तो डिस्टेंस बनता है अप्रॉक्सीमेट 2.86 किलोमीटर का। That is nothing, क्योंकि अगर आप इंटरचेंज से उतर के यहाँ पे कम्यूट कर रहे हैं और शुरू में 400 फुट रोड है, आगे आके 180 फुट रोड है, तो 2.8 2.9 किलोमीटर का distance is very minimal in terms of location, क्योंकि इंटरचेंज पे जाने के लिए हार्डली आपको एक मिनट का टाइम रिक्वायर्ड है। अगर हम इंटरचेंज की बात करें तो ऑपोजिट साइड पर भी इंटरचेंज के आपको काफ़ी ज़्यादा भी आने वाले दिनों में कंस्ट्रक्शन नजर आएगी, लेकिन हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। राइट now हम डिस्कस करते हैं Sector A की जो इस वक्त ऑन ग्राउंड स्टेटस है उसके हवाले से। अब मैंने वीडियो में आपको डिस्क्रिप्शन में एक बात की थी कि आपको यहाँ पे सबसे प्राइम लोकेशन मिलने के साथ साथ ये आपको एडवांटेज ये मिलता है कि जो भी इंसान की सबसे ज़्यादा नीड्स होती हैं वो नीड्स यहाँ पे आपकी उनको फुलफ़िल किया जाता है। वो इस तरह से कि इस वक्त आप Sector A में देखते हैं, अगर आपका यहाँ किसी भी एरिया में प्लॉट है, फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल जो स्ट्रीट्स बनती हैं one two three four and five, five streets बनती हैं। अगर हम लेंस की बात करें, मैं यूँ मेरे कर देता हूँ, one two three four and five, ये फाइव स्ट्रीट्स बनती हैं आपकी। लेंस की बात करें one two three four and five, total five lanes बनती हैं। इससे ज़्यादा ये बड़ा ब्लॉक नहीं, मतलब एक स्क्वायर कह लें जो बेसिकली पांच वर्टिकल लाइंस और पांच हॉरिजॉन्टल लाइंस पे मुश्तमिल है। तो ये ओवरऑल Sector A की लोकेशन बनती है। अगर हम उसमें बात करें नॉर्थ साइड पे तो आपका लीनियर पार्क बनता है, साथ आपका स्कूल है। अगर हम बात करें ईस्ट साइड पे तो इसके यहाँ पे वन एटी फीट मेन रोड है, आर वन रोड इसे कहते हैं, रिंग रोड। ये पूरे स्मार्ट सिटी के इर्द गिर्द घूमेगा, तो इसलिए इस रिंग रोड की बहुत इंपॉर्टेंस है। यानी अगर आपने इंटरसिटी कम्यूट करना है स्मार्ट सिटी के अंदर तो ये रोड आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसके बिल्कुल अपोजिट साइड पे यहाँ पे ये फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल आ गया, इसके साथ ये आपकी सेल्स गैलरी आ गई, ये आपकी जामिया मॉस्क आ गई। तो नियर बाय एक रोड को क्रॉस करें तो आप जामिया मस्जिद तक जा सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन मेंबर्स के लिए जो Sector A के रिहायशी होंगे। उसके अलावा Sector A के अंदर ही आपको बिल्कुल एडजेसेंट फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल मिल जाता है, तो हेल्थ केयर का जो इशू है वो भी यहाँ पे प्रॉपरली उसी तरह से एड्रेस हो जाता है। अगर हम बात करें इसके लेफ्ट साइड पे तो ये आपको लीनियर पार्क आ जाता है और बैक साइड पे इसके 180 फीट डिवाइडर रोड आ जाता है जो कि गोल्फ कोर्स और इसको डिवाइड करता है। अब मज़े की बात है गोल्फ कोर्स में यहाँ पे 25 करोड़ का एक विला लॉन्च होगा। अगर यहाँ पे आपके पास फॉर एग्जांपल 8400 स्क्वायर फीट की कंस्ट्रक्शन करते हैं आप दो प्लॉट जोड़ के या तीन प्लॉट जोड़ के, तो इमेजिन करें यहाँ पे 25 करोड़ की कंस्ट्रक्शन होगी, वो 25 करोड़ का प्रोडक्ट होगा और यहाँ पे हार्डली आपको पाँच छः करोड़ या सात करोड़ का प्रोडक्ट पड़ेगा। दोनों के बीच में अगर आप डिस्टेंस भी देखना चाहते हैं तो मैं आपको मेजर करके भी दिखाता हूँ।
The distance is hardly 0.28 kilometre. अगर मैं मीटर्स में बात करूँ तो 300 मीटर के फासले या पौने तीन सौ किलोमीटर के फासले पे आपको 25 करोड़ और 5-6 करोड़ का फ़र्क मिलता है अगर आप कंस्ट्रक्शन करते हैं यहाँ पे दो प्लॉट जोड़ के, तीन प्लॉट जोड़ के। इनफैक्ट यहाँ पे कनाल के प्लॉट भी हैं, कनाल के प्लॉट पे अगर कंस्ट्रक्शन करते हैं, घर बनाते हैं तो आपको ये बेनिफिट पास होगा। राइट साइड पे इस तरफ आते हैं, हार्डली कह लें कि एक रोड का गैप आता है बीच में, यहाँ पे हैमिल्टन हिल है, यहाँ पे भी 10 करोड़ का विला यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से कनाल का लॉन्च किया गया है। इंटरचेंज भी पास है, हेल्थ केयर भी पास है, स्कूल भी पास है, पार्क्स भी पास हैं, सेंट्रल पार्क भी पास है, मस्जिद भी पास है, जामिया मस्जिद, सेक्टर मॉस्क भी पास है। कमर्शियल चीज़ें एड्रेस करने के लिए ये कमर्शियल प्लॉट्स हैं जिन पे भी डिगिंग होकर कंस्ट्रक्शन होने लगी है, तो क्लास थ्री मार्केट का इशू भी यहाँ पे एड्रेस हो जाएगा, वो बात भी पास हो गई। उसके अलावा अगर आपको मेन शॉपिंग करनी है तो यहाँ पे सोसाइटी के यहाँ पे इस प्लाजे के अंदर बैंक्स भी मौजूद हैं, इस प्लाजे के अंदर एटीएम भी मौजूद हैं, यहाँ पे बार्बर्स भी मौजूद हैं और बाकी छोटे मोटे जो शॉप्स होती हैं वो भी इस प्लाजे में मौजूद है, तो आपको वो भी काफ़ी एडिड बेनिफिट मिलेगा if you are living in Overseas East Sector A. ये ओवरऑल जनरल इन्फॉर्मेशन थी। अब मैंने आपको बता दिया कि ओवरऑल ये जो मैप आप देख रहे हैं पाँच स्ट्रीट पाँच लेन्स का ये मैप है ओवरऑल Sector A का, जिसकी डिटेल्स आपने इस वीडियो में थॉरली, ये खैर 2018 में लॉन्च हुआ था ओवरसीज़ ईस्ट, आज 2024 चल रहा है, तो ये अब तक ये खैर पिछले तीन साल से डेवलप ही है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये जस्ट अपडेट है उन मेंबर्स के लिए जिनकी इन्वेंट्री या जिनकी investment overseas east sector A में ऑलरेडी पार्कड है। Again back to real time footage, इस वक्त मैं स्क्रीन पे दोबारा Sector A की जो ओवरऑल फुटेज है वो देख सकते हैं। ये थी ओवरऑल समरी Sector A की, ओवरसीज़ ईस्ट की। जैसे मैंने बात की है कि मैं डिटेल से जो वीडियोज़ हैं Sector A की तमाम वीडियोज़ गूगल अर्थ लोकेशन पे एंड ओवरऑल तमाम जो वीडियोज़ बनेंगी मैं आने वाले दिनों में सीरीज़ की फॉर्म में, हम रैंडमली अपलोड नहीं करेंगे वीडियोज़, वो रैंडमली अपलोड करने के लिए सेपरेट टाइम रख लेंगे, लेकिन इस सीरीज़ में हम ट्राई करेंगे overseas east, overseas prime one के तमाम सेक्टर जितने भी बनते हैं जो डेवलप हो चुके हैं और जो नहीं भी डेवलप हुए, किस में कितने रकबे पे काम हुआ है, हम तमाम वीडियोज़ इस वीडियो इस सीरीज़ में शेयर कर देंगे। So this was it from today. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।